नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल NEXT9NEWS पर। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। बात करेंगे आजम खान के बारे में। रामपुर लोकसभा उपचुनाव सीट को लेकर आजम खान काफ़ी चर्चाओं में हैं, जहां पर इनके खास आसिम रजा उस सीट से खड़े हुए हैं प्रत्याशी के तौर पर। लेकिन ऐसे में जनता के बीच समर्थन मांगने उतरे आजम खान अपना दर्द बयां करते नजर आए। सीतापुर जेल की हकीकत को बयां करा, वहां की कड़वी सच्चाई बताई, किस तरीके से उन पर जुल्म ढाए गए थे। भरी सभा में आजम खान का जो दर्द छलका उसमें उन्होंने किसी को नहीं बख्शा। विपक्षी पार्टियों को पूरा यहाँ पर निशाने पे लिया, चाहे वो कांग्रेस हो या बीजेपी। सपा पार्टी के यहाँ पर प्रमुख नेता आजम खान आखिर कांग्रेस को क्यों लपेटे में लेते नजर आए, क्यों कांग्रेस पर इतने तंज कसे, क्यों कांग्रेस को लेकर उनका इतना दर्द बयां हुआ, क्या कड़वी हकीकत है? क्योंकि आजमगढ़ सीट और रामपुर सीट की अगर बात करें तो वहां पर कांग्रेस ने अपने प्रत्याशी को उतारा ही नहीं है चुनावी रणनीति में। तो ऐसे में आजम खान फिर भी इतना गुस्सा, आक्रोश उनका नजर आ रहा है कांग्रेस को लेकर। अभी यहाँ पर जब जेल से रिहाई हुई थी उनकी, तो तमाम खबरें सामने आई थी कि आजम खान कांग्रेस पार्टी से हाथ थामने वाले हैं, अ, कांग्रेस पार्टी के होते नजर आएंगे। लेकिन इन तमाम खबरों पर रोक खुद आजम खान ने लगाई थी। उनके बयान तो ये तक थे कि मैं संन्यास ले लूँगा, लेकिन शायद सपा पार्टी ना छोड़ूं, क्योंकि जिस उम्र पर, जिस पड़ाव पर आजम खान का राजनीतिक करियर आ चुका है, वहां से उनको अपने परिवार वालों के बारे में भी ज़्यादा सोचना है। आप खुद देख लीजिए, रामपुर सीट से उनके खास आसिम रजा खड़े हुए हैं। लेकिन भरी सभा में किस तरीके से आजम खान का दर्द बयां हुआ वो आपको अपनी इस खास रिपोर्ट में सुनाते हैं। जो सुनेंगे तो आप भी कहेंगे कि आजम खान पर क्या सचमुच इतने जुल्म ढाए गए थे और आजम खान किस तरीके से कांग्रेस को लेकर बयानबाजी करते नजर आए, किस तरीके से उन्होंने कुछ कड़वी हकीकत बताई। तो देखिए आप हमारी ये खास रिपोर्ट। उत्तर प्रदेश के रामपुर में हो रहे लोकसभा उपचुनाव सपा प्रत्याशी आसिम रजा और बीजेपी के घनश्याम सिंह लोधी के बीच सीधी टक्कर मानी जा रही है, लेकिन सपा नेता आजम खान के निशाने पर कांग्रेस है। उनके शब्दों के बाणों की बौछार कांग्रेस पार्टी पर हो रही है। आजम संजय गांधी से लेकर कांग्रेस से ताल्लुक रखने वाले नवाब परिवार पर ही कटाक्ष कर रहे हैं। आजम खान के बयानों से ऐसा लगा था जैसे इन चुनाव में आसिम नहीं बल्कि खुद आजम मैदान में है और उनका मुकाबला नवाब खानदान से है। ये सब तब है जब कांग्रेस से यहां से अपना प्रत्याशी तक घोषित नहीं किया गया, लेकिन अब धीरे-धीरे माहौल दो साल बाद यानी 2024 में होने वाली लोकसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर बनाया जा रहा है। सपा नेता आजम खान अपने ऊपर हुए मुकदमे का जिक्र करते हुए कहा, इतने सारे मुकदमे एक साथ लगाने के बावजूद हुक्म मेरे ऊपर करप्शन, बेईमानी और रिश्वत का मुकदमा नहीं लगा सकी। ना जाने कितने लोगों का भला हुआ होगा, सख्त फैसले भी हुए होंगे, कुछ को पसंद होंगे और कुछ को नापसंद होंगे। सियासत की शुरुआत बहुत अच्छे माहौल में नहीं हुई। मुल्क में इमरजेंसी लगी थी, उस वक्त मैं भी गिरफ्तार हुआ था और अलीगढ़ की जेल गया। उन्होंने कहा यह कि मेरे नसीब का इत्तेफाक है कि जब ज़िंदगी की शुरुआत हुई थी तब भी बहुत सख्त थी और जब ज़िंदगी इस महरहाली में है तब भी इम्तिहान बहुत सख्त थे। तब भी मुझे चालीस दिन ऐसी कोठरी में रखा गया जो ज़मीन में ज़्यादा थी और सिर्फ रोशन की जगह, रोशनदान की जगह थी और इस कोठरी में नामी डाकू सुंदर को रखा गया था। कांग्रेस पर लगाया गया जुल्म का आरोप। जी हां, आजम ने कहा कि मैं नहीं जानता था कि उस वक्त कांग्रेस पार्टी या सरकार ने ऐसा क्यों किया। पुराने दिनों को याद करते हुए उन्होंने कहा कि ढाई साल ही लोग अपने पर हुए इमरजेंसी के जुल्म को भूल गए। मिसेज इंदिरा गांधी के बेटे ने तुर्कमान गेट को देखकर कहा कि ये छोटा पाकिस्तान मुझे बर्दाश्त नहीं होता। नतीजा ये हुआ कि देशभक्ति के नाम पर तुर्कमान गेट की सड़क खून से नहला दी गई। उन्होंने कहा कि मैं नहीं चाहता था कि आधी सदी गुजरने के बाद उन जख्मों को याद दिलाया जाए। मैं हमेशा कहा कि मालिक कहता है कि ज़मीन वालों, ज़मीन वालों के साथ इंसाफ करो। अगर तुम इंसाफ नहीं करोगे तो फिर हम इंसाफ करेंगे, जिसे बर्दाश्त नहीं कर सकोगे। जानते हो क्या हुआ मिसेज गांधी का वही बेटा जिसने नसबंदी के नाम पर हर जुल्म किया, जहाज से उड़ा था और जब ज़मीन पर गिरा था तो माँ बेटे की शक्ल तक नहीं पहचान पाई। आजम ने कहा, इमरजेंसी की जेल में और आज के इस दौर में एक बुनियादी फ़र्क है। इमरजेंसी होने के बावजूद भी मुल्क में इस बात की उम्मीद बाकी थी कि लोकतंत्र वापस आएगा। जयप्रकाश नारायण ने एक इनकलाबी नारा दिया कि जो इंसानों का इंसाफ ना दे सके वो निज़ाम बदल दो, और उनके कहने पर हिंदुस्तान की सियासत का तख्ता पलट गया। हिंदुस्तान की सियासत इस तरह बदली कि कांग्रेस का हिंदुस्तान से सफाया हो गया। मिसेस गांधी चुनाव हार गई, पार्लियामेंट में मुकाबला हुआ, मिसेस इंदिरा गांधी को सख्त सज़ा दी जाए। मिसेस इंदिरा गांधी का पासपोर्ट जब्त कर लिया गया। आजम खान यही नहीं थमे, उन्होंने आजम खान ने इतिहास जुल्म को याद भी रखेगा ऐसा भी कहा, जालिम को भी याद रखेगा और जुल्म को सहने वाले को भी याद रखेगा। जुल्म सहने वाले जुल्म करने वालों से बड़ा गुनहगार है। ये गुनाह आपने हमने भी किया है। हमारी मस्जिद का तब भी ताला खुला था, तब भी एक नाइंसाफ़ी हुई थी, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, मिसेज गांधी के साथ क्या हुआ, एक दूसरे वजीर आज़म के साथ क्या हुआ। इसलिए आपसे कहना चाहते हैं कि अगर लोकतंत्र की हिफाजत नहीं करोगे तो जालिम इतना ताकतवर हो जाएगा कि आपको सांस लेने तक नहीं देगा। अब आजम खां थमने का नाम नहीं ले रहे थे। आजम ने कहा कि बात सिर्फ रामपुर और आजमगढ़ की हार जीत की नहीं, कोई फर्क नहीं आ जाएगा, लेकिन आपने तो बिलासपुर की सीट हार दी, आपने तो हमारे मुंह पर कलंक लगा दी। हम किस बात के लिए जेल में थे, हम किस बात के लिए माफिया कहलाए थे, कोई एक इंच ज़मीन हमारे नाम पर है। ईडी के अफसरों ने हमसे जेल में पाँच दिन पड़ताल की और हमसे सवाल किए।
कि बताइए विदेश में आपके कितने खाते हैं। हमसे सवालात किया कि बताइए विदेश में आपके कितने होटल हैं, कितनी कोटियां हैं। आपकी एक फ़कीर आदमी से हिंदुस्तान की हुकूमत ये सवाल कर रही है जो गली के अंदर रहता है कि बताइए दुनिया में आप कितनी जायदाद है। मैंने कहा कि तुम्हारे सवालों पर मुझे ना गुस्सा आ रहा है ना अफसोस हो रहा है, बल्कि इस बात पर शर्म आ रही है कि मैं कहाँ पैदा हो गया। आजम खान थमने का नाम नहीं लिया इस पूरी कह सकते हैं सभा के दौरान। उन्होंने कहा कि आजम खान ने कहा कि आज फिर आए हैं आपके पास, बहुत आते हैं आपके पास, हमेशा मांगने के लिए आते हैं, भिखारी बनकर कभी अपने लिए कभी अपनों के लिए। हमने संसदीय सीट साढ़े तीन लाख वोट से जीतना था। इसी पर आजम खान कहते हैं लेकिन इंतज़ामिया ने जो सख्ती और जुल्म कर रखा था उसके नतीजे में हमारी जीत डेढ़ लाख रह गई, दो लाख वोट हमारा लूट लिया गया। आज हम कह सकते हैं ईमानदारी से चुनाव लड़ा, दो हमारे खिलाफ देश का कोई नेता आ जाए, अगर हम हार जाए तो हमारा सर उतार देना। उन्होंने कहा कि अगर लोकतंत्र नहीं बचेगा, इंसानियत नहीं बचेगी, इंसानों को जीने का हक नहीं बाकी रह जाएगा। आजम खान ने कहा बर्दाश्त नहीं करता, कोई ट्रेन में नहीं चल सकता, बस में नहीं बैठ सकता, सफ़र नहीं कर सकता, अपनी शनाख्त नहीं बता सकता, अपना नाम नहीं बता सकता, धर्म के पेशवों का अपमान होता है, ये है इंसानियत। इस तरह हम विश्व गुरु पे बने पैगंबर इस्लाम की तौहीन करके हम विश्व गुरु बनेंगे। दुनिया तबाह हुए जा रही है और हम उससे सबक नहीं लेंगे, सबक नहीं लेते। तो वहीं हम रूस और यूक्रेन की जंग से सबक नहीं लेते। चीन ने हमारे ऊपर कितना बड़ा कब्जा कर रखा है, हम उससे सबक नहीं लेते। हम दुश्मनों से नहीं लड़ते, भाई से भाई को लड़ाते हैं। ये सारी बातें आजम खान भरी सभा के मंच से करते नजर आए और लोग उनको सुनते भी नजर आए, उनकी बातों से सहमति जताते भी नजर आए। तो आजम खान कांग्रेस पर निशाना लगाते नजर आए। कांग्रेस रामपुर आजमगढ़ दोनों सीटों से चुनाव नहीं लड़ रही है, इसके बावजूद आजम खान का गुस्सा सातवें आसमान पर है। देखा आप सभी ने किस तरीके से आजम खान ने अपना दर्द बयां किया, कांग्रेस को लेकर भी, विपक्षी पार्टियों पर भी निशाना साधा और साथ ही साथ इंदिरा गांधी तक के समय को याद कर लिया। जेल से उनका पुराना नाता तो नहीं कहेंगे, लेकिन जो अभी हालिया वाक्य रहा उससे काफ़ी ख़राब एक्सपीरियंस रहा। सीतापुर जेल के बारे में कड़वी हकीकत बताते नजर आए। साथ ही साथ सपा प्रमुख बताए जा रहे हैं और अब ये भी बातें कही जा रही है कि लोकसभा चुनाव को लेकर भी वो तैयारियों में जुट चुके हैं। आने वाले वक्त में आजम खान की क्या बड़ी भूमिकाएं रहेंगी सपा पार्टी में, ये देखना बहुत दिलचस्प रहेगा। और क्या आपको लगता है कि आजम खान को सपा पार्टी का साथ छोड़ के किसी और पार्टी के साथ चले जाना चाहिए, तो अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर रख सकते हैं। आज के खास प्रोग्राम में बस इतना ही, और भी जानकारी आपके लिए लाते रहेंगे, बने रहें चैनल के साथ। मैं दीपक गुप्ता, कैमरामैन नीरज के साथ आपसे विदा लेता हूँ। धन्यवाद।